The symmetrical triangle pattern हमें एक अपट्रेंड के बाद मार्केट टॉप पर फॉर्म होते हुए देखने को मिलता है और यह हमें प्राइसेस में एक ठहराव यानी कंसोलिडेशन के बारे में बता रहा होता है। इस पैटर्न में हमें सीरीज ऑफ लोअर हाइस और हायर लोस देखने को मिलते हैं, जो कि हमें किसी स्टॉक में लगातार वीक होती सप्लाई और डिमांड के बारे में बता रहे होते हैं। दोस्तों, ये पैटर्न सिर्फ तभी वैलिड होगा जब कम से कम ये दो लोअर हाइस और हायर लोस को कनेक्ट करने के बाद बना हो। यह पैटर्न देखने में बिल्कुल एक त्रिकोण के आकार का होता है और अगर इसमें हमें वॉल्यूम्स में बढ़ोतरी के साथ एक ब्रेकआउट देखने को मिले तो हम यहाँ पर लॉन्ग साइड के ट्रेड में एंटर कर सकते हैं। एंटर करने के लिए या तो हम लोग ब्रेकआउट कैंडल की क्लोजिंग प्राइस पर एंटर करेंगे या फिर हम लोग प्राइसेस को पहले ऊपरी ट्रेंड लाइन को रिटेस्ट करने का वेट करेंगे। स्टॉप लॉसेस को हम लोग निचली ट्रेंड लाइन के नीचे प्लेस कर सकते हैं। टारगेट्स के लिए पहले हम लोग बेस के बीच की दूरी को मापेंगे और उसे ब्रेकआउट पॉइंट से प्रोजेक्ट करेंगे।